Hello friends, welcome to my channel Sami Khan. Friends, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि साब मोबाइल एप्लीकेशन से Stc Pay एप्लीकेशन में पैसे को कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। जैसे कि पहले हम लोग Sabb bank से Stc pay में सदाद नंबर के ज़रिए पैसे ट्रांसफ़र करते थे, तो अब वो ट्रांसफ़र बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो आज इस वीडियो में मैं बिल्कुल नया तरीका बताऊंगा कि Sabb bank से Stc pay में पैसा को कैसे सेंड करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो साब मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। ओपन कर लेने के बाद आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड को इंटर कर लेना है। तो चलिए मैं अपना यहाँ पे पासवर्ड को इंटर कर देता हूँ। इंटर कर लेने के बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके मोबाइल पे वेरिफिकेशन कोड आएगा, उसको आपको यहाँ पे इंटर कर देना है। तो चलिए यहाँ पे ओटीपी आ गया है। अब हम अपना पासवर्ड इंटर कर देते हैं। इंटर करने के बाद यहाँ पे साब मोबाइल एप्लीकेशन का मेन मेन्यू आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब हम आपको क्या करेंगे, यहाँ से इसको एप्लीकेशन को यहाँ पे हम मिनिमाइज़ कर लेंगे। अब चलिए हम यहाँ से अपना Stc pay एप्लीकेशन को ओपन कर लेते हैं। तो Stc pay एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको अपना पासकोड या फिंगर प्रिंट दे के यहाँ से ओपन कर लेना है। अब चलिए हम यहाँ से ऐड मनी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सदाद नंबर। तो पहले हम इसके थ्रू Sabb bank से Stc में पे में पैसे को ट्रांसफ़र करते थे, लेकिन अब ये नहीं जा रहा है। तो बहुत सारे फ्रेंड के मैसेज आ रहे हैं कि कुछ अलग तरीका बताइए, जैसे कि Sabb bank से हम Stc pay में पैसा ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब हम दोबारा ऐड मनी के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा bank transfer to Stc pay, तो इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको दो बैंक देखने को मिलेंगे, एक है अरब बैंक, दूसरा है रियाद बैंक। तो इसके ऊपर हम जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमको अपना नेम, रिसीवर नेम और आईबान नंबर देखने को मिलेगा। ठीक वैसे ही यहाँ पे नीचे रियाद बैंक दिया हुआ है, तो रियाद बैंक के ऊपर भी क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सेम चीज़ आपका नाम और आईबान नंबर देखने को मिलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, किसी एक बैंक को यहाँ पे आईबान नंबर और अपना नेम को ले लेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे इसको कॉपी कर लेते हैं। आईबान नंबर को कॉपी कर लिए। अब यहाँ से Stc pay को मिनिमाइज़ करेंगे और दोबारा साब एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करेंगे।
यहाँ से अदर लोकल बैंक के ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके अकाउंट देखने को मिलेगा, आपके अकाउंट में कितने बैलेंस है वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो उसके ऊपर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको जितने भी अमाउंट ट्रांसफ़र करना है आप इंटर कर दें। फ़िलहाल मेरे अकाउंट में तो बैलेंस नहीं है, तो चलिए मैं जितने बैलेंस बैलेंस है उतना इंटर कर देता हूँ। तो अभी मेरे अकाउंट में बैलेंस थ्री रियाल है तो मैं इंटर कर देता हूँ। इसके बाद आपको प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। अब जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सेलेक्ट बेनिफिशरी, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। नीचे आपको देखने को मिलेगा ऐड बेनिफिशरी, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर दें। तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपको यहाँ पे अदर लोकल बैंक के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको बेनिफिशरी आईबान नंबर देखने को मिलेगा, तो यहाँ पे क्लिक करके आप उसको पेस्ट कर देंगे। तो जो Stc pay में आईबान नंबर दिख रहा होगा यहाँ पे वो पेस्ट हो जाएगा। साथ ही आपको बैंक नेम रियाद बैंक देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपको अपना बेनिफिशरी नेम इंटर कर देना है। पर्पज़ ऑफ ट्रांसफ़र के ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे पर्सनल ट्रांसफ़र, फैमिली और फ्रेंड कर देना है ट्रांसफ़र टू। इसके बाद टर्म एंड कंडीशन के ऊपर क्लिक करेंगे और प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, प्रोसीड के ऊपर क्लिक करने के बाद आप अच्छी तरीके से वेरीफाई कर लें। वेरीफाई करने के बाद आपको कंफर्म बेनिफिशरी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब आपके मोबाइल पे वेरिफिकेशन कोड आएगा फोर डिजिट का, आपको वहाँ पे इंटर कर देना है। तो इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एक्टिवेट बेनिफिशरी ऑलमोस्ट डन। जैसे ही आप एक्टिवेट बेनिफिशरी के ऊपर क्लिक करेंगे आपको बैंक की तरफ से कॉल आएगा, आपको रिसीव करना है। तो चलिए हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे कह रहा है प्रेस वन, अब आप कॉल को रिसीव करें। इसके बाद आपको यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। ये सिर्फ आपको बताएगा कि आपने जो भी अकाउंट ऐड किया हुआ है वो बिल्कुल सही है, तो आपको प्रेस वन करना है। अगर गलत है तो आपको टू प्रेस करना है। तो चलिए हम यहाँ पे वन प्रेस कर देते हैं। इसके बाद ये कॉल ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं the beneficiary is activate now, तो ओके के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से आप मेक ए ट्रांसफ़र के ऊपर क्लिक करके आप मनी को ट्रांसफ़र कर सकते हैं दोबारा से यहाँ पे अदर लोकल बैंक के ऊपर क्लिक करके।